नमस्कार एक बार फिर आपका स्वागत है डीवी नीउस में चातर्जगर के कांकेर जिले के परल कोट इलाके में इन दिनों एक हाती ने जम कर उत्पात मचा रखा है अपने जुन्ड से बिछडने के बाद एक हाती ग्रामीर इलाके में पहुँच गया है यहां ग्रामीरों के खेतों और घरों को नुकसान पहुँचा रहा है वहीं इस गौरान गाउं में हाती को देख एक यूगव ने अपने मॉबाइल से सेल्फी लेना चाहा और उसके पास पहुँच गया जिससे गुसाय हाती ने यूवक को अपने पैरों से कुचल दिया जिससे उसकी मौके पर ही मौत हो गयी इस घटना के बाद से गाउं में दहशत का माहुल बना हुआ है यूवक का नाम कमलेश है जो होल सेल का व्यापारी था पताया जा रहा है कि ग्रामिडों को मना करने के बाद भी वह हाती के सामने जा पहुचा जैसे ही अपने मौबाइल से सेलफी लेना चाहा गुसेल हाती ने यूवक की तरफ दोड़ा और इस जोरान यूवक जमीन पर गिर पड़ा इसके बाद हाती ने अपने पैरों से उसे कुचल दिया हाती का हमले इतना जोरदार था कि मिरतक की अतरिया और लीवर तक बहार आ गया था वहीं अभी भी हाती का उत्पाद जारी है